नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। हमारी खबर रीवा जिले से। रीवा जिले का एक परिवार भीषण सड़क हादसे का शिकार हो गया। अमरकंटक में यह हादसा हुआ है। अमरकंटक में भीषण हादसे में एक ही परिवार के तीन लोगों की मौत हो गई, जबकि चार लोग इसमें घायल हो गए हैं। मृतकों में परिवार के पति पत्नी और बेटी शामिल हैं। रीवा से नर्मदा उद्गम के दर्शन के लिए यह परिवार जा रहा था और अमरकंटक में नर्मदा के उद्गम स्थल से दो किलोमीटर पहले गाड़ी सड़क किनारे पेड़ से टकरा गई और उस हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई है, जबकि दो दो मतलब एक की मौके पर मौत हुई और दो लोगों ने अस्पताल में दम तोड़ा। चार लोगों का इलाज चल रहा है जो अभी भी घायल हैं। रविवार के सुबह यह हादसा हुआ। रविवार सुबह तीन बजे अमरकंटक स्थित मां नर्मदा के उद्गम स्थल के दर्शन के लिए यह परिवार रवाना हुआ था और सुबह ग्यारह बजे अमरकंटक से दो किलोमीटर पहले ही ये सड़क हादसा हुआ। अनियंत्रित होकर बोलेरो वाहन पेड़ से टकरा गई। मौके पर एक व्यक्ति की मौत हुई, वहीं दो लोगों ने अस्पताल में दम तोड़ा। चार लोगों का इलाज अभी भी जारी है। बता दें कि पहला कोई हादसा नहीं है इस तरह से अनियंत्रित होकर टकरा जाने से पहले भी हादसे सामने आए हैं जिसमें लोगों ने अपनी जान गंवा दी है। इस बात का ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है क्योंकि कब कौन सा हादसा हो जाए इसका कोई इसकी कोई गारंटी नहीं है। इसलिए वाहन दुर्घटना के कई मामले उजागर हुए हैं। रीवा ज़िले में आए दिन इस तरह की घटनाएं सामने आती हैं। रीवा ज़िले का परिवार होता है जो सड़क हादसे का शिकार हो जाता है, मातम छा जाता है उस परिवार में। इसलिए वाहन चलाते वक्त खास तौर पर ध्यान देना चाहिए, सेफ्टी का बहुत ध्यान देना चाहिए, तमाम नियमों का पालन करना चाहिए। अमरकंटक जाते वक्त रीवा का यह परिवार जो कि रीवा के सिमरिया थाना के पुरवा गांव का था और बोलेरो से यह पूरा परिवार नर्मदा उद्गम के दर्शन करने के लिए जा रहा था, लेकिन इसी बीच हादसे का शिकार हो गया जिसमें तीन लोगों ने अपनी जान गंवा दी।